राजिपाल मोदे की के मुखसे जो अविवाशन पढ़ाया गया है और उसमें सरकार के बारे में कहा गया है कि इन्होंने चहुमू की विकास किया है उसकी एक बांगे आपको बताना चाहता हूं में कि हमेरी बात करें कि किशान के हित में कितना काम किया है तो किशान को एक तरह से बरबाद करके सरकार ने छोड़ दिया है बिजली भाग के बिजली के बिलका डिमांड नोट जमा कराने के लिए और किशानों ने अपने जेवर गिरिवे रखे सामान गिरिवे रखा यह सोच करके कि दो तीन मैंने में उनको बिजली का कनेक्शन मिल जाएगा लेकिन मिला नहीं साल भर हो गया डिमांड नोट जमा कराए हुए आज भी लाखों लोग ऐसे हैं जो इधर दरू भूम रहे हैं कनेक्शन के लिए लेकिन उनको बिजली का कनेक्शन नहीं मिल रहा है और जो फसले उनने इसलिए बोदी थी कि इनको पानी दे पाऊंगा में वो पसले उनकी नहीं हो पाईए और किसान बरबाद हो गया है जिन किशानों के खेतों में फसल लला रही है और उनको बिजली के आउशक्ता है उनको बिजली नहीं दी जा रही है जबकि गोशना की गई थी कि बिजली हम दिन में देगे ताकि किशान को इस ठीटूरती सर्दी में रात को खेत में न जाना पड़े यह जो खेत में नहीं ज रात में बिजली नहीं मिल रहे है रात में ही बिजली मिल रहे है दिन में बिजली नहीं मिल रहे है दिन में बिजली नहीं मिलने के कान से रात भर किसान खेत में खड़ा रहता है तक्ट की लगा के खड़ा रहता है वो देखता रहता है कब बिजली आए कब गई, कब आएगी आती है दस मिट के लिए फिर पांच मिट के चली जाती है और इसलिए किसान की फसले भी से और काफी खराब हो गई है किसान को ये भी कहा गया था कि हम आपको बिजली के बिल में दस अजार रुपे महने की छूट देंगे ये दस अजार रुपे एक अजार रुपे महने की छूट देंगे दस अजार रुपे साल की छूट का मानने वह सुन्द्रा राजी जी जो मुख्यमंती थी तो उन्हेंने भी गोश्टना की थी और लगातार दे रही थी लेकिन कॉंग्रेस की सरकार आने के बाद ढ़ाई साल तक उसको बंद रखा और ढ़ाई साल तक बंद रखने कान से हर किसान की इस सरकार ने पच्चीस हजार रुपे की जेब काटी मैं समझता हूँ इतनी बड़ी संख्या में किशी सरकार ने प्रदेश के सारे किसानों की जेब काटी होगी मैंने किशी सरकार को नहीं देखा है यानि ये सरकार पच्चीस पच्चीस हजार रुपे साल की भी किसान की जेब काट सकती है इसमें पहरी बार देखा यहीं आपने इसमें ये भी कलवाया सरकार ने कि शिक्षा में अंग्रेजी के विध्याले खोल करके गरीवों को अंग्रेजी पढ़ाने का यत्न किया गया है लेकिन माने सवापति मौधी मैं आपको बता दू विध्याले करमोनत कर दिये गए हैं शिक्षक नहीं लगाए हैं और शिक्षक कुछ लगाए तो हिंदी माध्यम के वाँ लगा दिये हैं तो हिंदी माध्यम के इसकुल खाली हो गए है हिंदी माध्यम के शिक्षट अंग्रेजी नहीं पड़ा पार है इसके कार्ण से अंग्रेजी पढ़ने वाले चात्री बरबाद हुए और हिंदी पढ़ने वाले चात्री बरबाद यह सरकार कह रही है कि अपने विध्यारते को ड्रेस दे रहे हैं सत्वक्स के नेता इस पात को कह रहे हैं कि दो-दो ड्रेस दे रहे हैं लेकिन को पता होना चाहिए कि 60% पेसा भारा सरकार का है मानने मोदी जी राजस्तान सरकार को ड्रेस का पेशा 60% पेशा अपलब करवा रहे है लेकिस उस पूरे पेशे को भी लोगों तक नहीं पहुचने दे रही है और उसी पेशे में काम चला कर ये कर रहे हैं कि हम ड्रेस दे रहे हैं उस 60% पेशे को ही विध्यारतियों को बाट रहे है और राजस्तान सरकार का उसमें एक भी पेशा नहीं है माने सभापति में हो दे सभी चात्रों को ड्रेस दी जा रहे हो मैं समस्ताव ये करना बेमानी होगा 35 से जदा चात्रों को ड्रेस नहीं मिल रहे है आज वो ड्रेस के कांसी दूर घुम रहे है इस ठिटूरती सर्दी में गरीब मावाब के बच्चे ठंड के मारे ठिटूर रहे है बीमार हो रहे हैं लेकि सरकार को चिंता नहीं है ये वो सरकार है जो बच्चों के मुह से दूद छीन सकती है दूद महों बच्चों के महों से दूद छीन सकती है जिन बच्चों को साथ दिन तक दूद मिलता था सब्ता में उनकों ने दो दिन कर दिया एक दिन कर दिया और एक डेट साल तक तो विल्कुल दूद को बंद ही रखा मैं समझता हूँ बच्चों का दूद भी ये सरकार पी जाएगी बच्चों की ड्रेस भी ये सरकार खा जाएगी मैंने कभी ये नहीं सोचा था एक सरकार ने कर दिखाया है यानि बच्चों की दुस्वन भी ये सरकार बनी है इन्हों नहीं भी कहा कि दिव्यांग बच्चों के विध्यारतियों के लिए हम विश्व विध्याले खोलेंगे कहां है विश्व विध्याले दिव्यांगों का कहां कोन से विश्व विध्याले पढ़ रहे हैं इस प्रकार की थोती घोष्टना करने का कोई अर्थ नहीं है लेकिन इस अविभाषन में कल आ गया कि हमने सब कुछ करने का यत्न किया गया मानने सभापती मोदे ये भी इन्होंने घोष्टना की थी कि अनुसुचे जाती और जन जाती के विकाश के लिए हम सो क्रोड रुपे से पांसो क्रोड रुपे का प्राउधान कर रहे हैं यानि उसको बढ़ा रहे हैं चार सो क्रोड पर बढ़ा रहे हैं लेकिन मैं पूछ रहा चाहता हुँ इस सरकार से क्या इस सरकार ने सो क्रोड से पांसो क्रोड रुपे किये उसकी गैडलाइस बना दी उ लगो को लॉप मिल रहा है नहीं मिल रहा है यानि अनुसुच लाती और जन्जाती के हिस्से का 500 प्रोड रुपया Bondi के सरकार रजी है यालि अनुसुच जाती के बच्चों का भी अनुसुच जाती के लोगों का भी फैसा डगार सकती है सरकार तो फीर क्या कर रहひोगी मने स्वास्ते के बारे मिनन कहा कि हम स्वास्ते के स्वास्ते की चिंता कर रहे हैं सब को निशुल किलाज कर रहे हैं काग जो में तो निशुल किलाज हो रहा है योजना भी इनकी लेकिन माने सभापती मोदे क्या आस्पतालों में डॉक्तर्स हैं क्या पेरमेडिकल स्थाफ है क्य यानि गाउं के गाल खाली पड़े है मैं मेरी राम्यम्डी विधान सभाक्षेतर की बात करूं तो ट्रोमा होस्पिटल गोशी थे और पीछेतर बेडेड होस्पिटल गोशी थे लेकि इच्छ डाक्टर रहते हैं जाग शत्रीश डाक्टर होने चाहिए थे वह अच्छ डाक् के को से दीवी दीवी एमूलेंस भी खटा रहा होकर पड़ी है क्योंकि ड्राइवर नहीं होने कांसे उसको चला नहीं पाए है मानने सभापति मौदे मेरी बात कर वी जरूर है लेकिन गरीबियों के हिद्में जो इनोंने कहा था ना सब करें किया नहीं है इसलिए में साला एक ओलें है माने सबस्क्राइब कहां बनाजिस साला हिए कहां को साला spl's के नाम पर हजारो क्रोड रुपया ट्रौ राजिब्ट के नाम पर लेकर के हजारो क्रोड रुपया ने किया है कि लागारे से लिएव गतनि के स्विते गोडाई घो ऑपति यह सरकार से लाजी कराकर जनता गुम्राइब करने का प्रत्ति नहीं कि आपके आप मारे सिदा पिते वरिस्ट हैं असनिके निदेश निमाने गया प्लीज सिमेना जी धन्यवा सभापती मौदे जो आपने मुझे राजपाल का विवाशन पर बोलने का मौका दिया मौदे मैं हमारी कल्यान कारी सरकार की कुछनीतियों के बारे में जिनका राजपाल मौदे ने जिकर किया था उनके समर्थन में बोलना चाहता हूं सबसे बड़ी उजना जिसके व्यापक रूप से हमारी जन्ता को फाइदा हुआ है